पात्र मोहन, बा, उका। दृश्य एक। मोहन के हाथ में पूजा की थाली। बा कुछ बुदबुदाती हुई। वे मंच के एक किनारे से दूसरे किनारे तक बातें करते हुए चलते जाते हैं।
बा, तुम्हें मंदिर जाकर क्या मिलता है?
मिलता क्या? भगवान के दर्शन, मन पवित्र होता है। तू अंदर चलकर तो देख कितनी शांति मिलती है। मोहन को ठोकर लगती है। वह संभलता है। देख कर चल बेटा, अभी पूजा की थाली गिर जाती तो मैं पूजा कैसे करती?
मैं गिर भी जाता तो भी पूजा की थाली गिरने नहीं देता। माँ, क्या पूजा बिना थाली के नहीं हो सकती?
पूजा की थाली नहीं होगी तो पूजा काहे से होगी?
मन से बा, मैं भी राम का नाम मन से ही लेता था और अंधेरे में ऊपर पहुंच जाता था। मेरे पास थाली थोड़ी ही होती थी, बिना मन लगाए पढ़ाई नहीं होती। तो पूजा पाठ कैसे हो सकता है? मास्टर जी देखते हैं मन लगाकर काम किया या नहीं, तो भगवान जी नहीं देखते होंगे।
बा मंत्र जोर जोर से पढ़ने लगी। मंदिर पास आते ही मोहन ठिठक गया। रुक क्यों गया रे? चल अंदर, दर्शन कर ले।
तुम हो आओ, मैं यहीं खड़ा हूँ।
तूने बाकी बात मानना छोड़ दिया क्या?
बा, तुम कहोगी तो मैं चला चलूंगा, पर मेरा मन नहीं करता। बदबू आती है, जगह जगह गंदगी के ढेर। बा, तुम सच बताओ, हम ऐसे घर में रह सकते हैं? फिर इस गंदगी में भगवान कैसे रहते होंगे? नहीं बा, भगवान वहां रह ही नहीं सकते।
रोज तू यही सब बेसिर पैर की बातें सोच सोच कर लाता है। तेरे साथ कौन झक मारे? दृश्य दो। उका और मोहन मंच पर बैठे हैं। उका के पास झाड़ू और पंजा रखे हैं।
मोहन बाबू, बा बहुत अच्छी है, वे तुम्हें इतना प्यार करती हैं, तुम उनकी बात क्यों नहीं मानते? पहले तो तुम यह बताओ, तुम मुझे मोहन बाबू क्यों कहते हो? मैं तुम्हें उका कहता हूँ, तुम मुझे मोहन कहो। अब बताओ, मैंने बाकी कौन सी बात नहीं मानी? बा जिस काम को मना करती है, तुम उसे क्यों करते हो? उका, बा मेरी माँ है, मैं उनके बिना नहीं रह सकता, फिर उनकी बात मैं कैसे टाल सकता हूँ? नहीं भैया, तुम टालते हो। दीवान साहब को पता चलेगा तो वे कितने नाराज होंगे। तुम मुझसे कहते हो मैं तुम्हारा नाम लेकर पुकारूं, तुम्हारे साथ खेलूं, तुम्हारे साथ खाऊं, यह कैसे हो सकता है? तुम मुझे छूते हो। तो हम तुम्हारी प्रजा हैं, हमें छूना पाप है। कई बार बा तुम्हें बरजती है, दुखी होती है। बा का दुखी होना अच्छा नहीं लगता। उका, तुम मेरे दोस्त हो, साथी हो। हम साथ साथ खेले, बड़े हुए। जैसे मैं बा को नहीं छोड़ सकता, ऐसे तुम्हें नहीं छोड़ सकता। तुम्हारी माँ मेरी माँ नहीं है। मोहन भैया, यह तुम्हारे लिए ही पाप नहीं, हमारे लिए भी है। हमें भी अपने धर्म कर्म से हटाने का पाप तुम्हें लगेगा। मेरी बा कहती है, हमारी परछाई से तुम लोगों का धर्म बिगड़ जाता है। मेरी बा को दीवान की बा कह चुकी है कि उका बहुत अच्छा है, पर उसे देखकर मेरा मोहन पगला जाता है। माँ कह रही थी, तू वहाँ मत जाया कर।
मोहन चुप रहता है। एक बार उका की तरफ़ देखता है, फिर उसका हाथ पकड़ लेता है, वह छुड़ाता है।
उका, मैं नहीं जानता मेरी बा ने तेरी बा से क्या कहा, पर तू मेरा दोस्त है। बड़े भैया के दोस्त घर में आते हैं, सब कुछ छूते हैं। बा कुछ नहीं कहती। मेरे दोस्त तुम हो, तुम मेरे साथ मेरे घर आओगे। तुम क्यों नहीं समझते? हम नीच हैं। यह तुमसे किसने कहा? वे नीच हैं जो प्यार को नहीं समझते। मैं बा से कह चुका हूँ। उका को छूने, उसके साथ खेलने में मैं पाप नहीं मानता। आदमी आदमी को छूने में कैसा पाप? मोहन भैया, तुम बा का दिल मत दुखाया करो। वे हमें बहुत प्यार करती हैं। नहीं भैया, मैं न माँ का दिल दुखाना चाहता हूँ, न तुम्हारा। पर मैं कितना अभागा हूँ कि मैं सबको दुख देने के अलावा कुछ नहीं कर पाता। बा मंदिर चलने को कहती हैं। वहाँ की गंदगी में पाँव पड़ जाता है तो माँ नहाने को नहीं कहती। तुम्हें छू देता हूँ तो बाल्टी भर कर पानी डाले बिना घर में नहीं घुसने देती, फिर दुखी होती हैं। उन्हें यह भी गलत लगता है। मुझे सब कुछ गलत लगता है। तुम भी मुझे गलत समझते हो।
उका मोहन को सांत्वना देने के लिए उसकी तरफ़ बढ़ता है, लेकिन ठिठक जाता है। मोहन आगे बढ़कर उसे गले लगा लेता है।